नमस्ते टू ऑल, कैसे हैं आप? हंसते रहिए, खुश रहिएगा, खुशियाँ बांटिएगा, खुशियाँ जितना बांटेंगे उतना खुशियाँ आपको डबल होकर मिलेंगी। हमने जो कोर्स किया वो tgt का किया। मैंने आपको के लिए छोटी छोटी video डालकर अगर सही से कहूँ तो tgt का सिलेबस वो literature का बहुत पहले ही कंप्लीट हो चुका, और उसी में जैसे विलियम शेक्सपियर हुआ, ये ऑथर्स आ गए तो कहीं ना कहीं PGT के भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो आपके सामने video के थ्रू मैंने रख दिए हैं। सच्चाई ये है कि उन्हीं को अगर कोई पढ़ लेगा tgt वाला literature के जो क्वेश्चन है तो वहीं से आने हैं, उन्हीं में से आने हैं। आगे कितने ही video डालती जाएं उससे मुझे नहीं लगता कोई फ़ायदा होगा। जो नोट्स हैं उन्हीं को कलेक्ट कीजिए, नोट्स बना सकते हैं और उन्हीं में से जो है एग्ज़ाम में आएगा। ना हम डिस्कस करें थोड़ा सा PGT का, ये बुक्स फॉर PGT प्रिपरेशन तो सबसे अच्छी तो देखिएगा एस के अरोरा की ही है। सुधीर कुमार अरोरा से बेस्ट बुक कोई सी नहीं है। English का एग्ज़ाम चाहे एलटी का हो, चाहे जूनियर एडिट का हो या tgt PGT कोई सा भी हो। लेकिन वही Dr Ranjeet Singh भी हाईलाइटेड हुए हैं। Dr Ranjeet Singh के practice set जो आए हैं, बुक्स जो बुक तो कम पढ़ी गई है, practice set बहुत अच्छे से पढ़े गए हैं। उनमें उनका tgt का practice set है, मैंने पढ़ाना भी शुरू किया, लेकिन एक प्रॉब्लम उसमें आई कि उनके हर practice set में एक दो एक दो डाउट्स लगे, गलतियाँ लगी। मैंने आपसे उसमें डिस्कस किया, लेकिन किसी का आंसर जो है सही से नहीं आया। तो उस चीज़ को फिर मैंने सेलेक्टेड करके फिर भी जितनी video मैंने डाली है उसकी ट्रस्टेड है, सारे क्वेश्चन बिल्कुल जो जहाँ गलती थी वहाँ मैंने आपको क्लियर कर दिया कि इसका आंसर फिर ये नहीं, ये सही है। हो जाता है बुक जो एडिटिंग होने में कुछ गड़बड़ हो जाती, कोई बड़ी बात नहीं होती है। सेम अब मैं यहाँ पर आपसे बात करूँ कि इनका PGT का सिलेबस क्या है, PGT की बुक्स क्या है। PGT की ग्रामर की बुक्स तो मैंने आपसे जो बताई है ग्रामर वाली video बताई हुई है कि उनसे अच्छी बेस्ट बुक कोई सी नहीं होती है। दूसरी, इन्होंने एक पूरी कंप्लीट बुक PGT के ऊपर दी है, लेकिन इनका जो ये practice set है यहाँ पर उन्होंने 65 practice set पेपर्स दिए हैं इस practice set के अंदर, और ये PGT English के लिए। यहाँ पर कितने 8125 जो ये MCQs हैं, सबके लिए अच्छा है। GIC का हो, ये यूपीएससी वाले जो सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम उनके लिए हो, nvs, kvs, DSSB सबके लिए इम्पोर्टेंट है। जो नहीं मेंशन, जैसे tgt, PGT, all state exam किसी का भी हो, किसी भी स्टेट का एग्ज़ाम मीन्स English का कोई भी एग्ज़ाम होगा वो किसी भी स्टेट का होगी, कोई से भी किसी भी तरह का हो, वहाँ पर English की ये जो बुक वर्क करेगी। यहाँ पर इस बुक को जब मैंने थोड़ा सा, मैंने ज़्यादा अभी नहीं पढ़ा, लेकिन थोड़ा सा एनालाइज किया तो मुझे वही चीज़ सामने आई जो मैं आपसे बार बार कहा। जब मैंने आपको PGT का सिलेबस पढ़ने के लिए बताया कि आपको क्या पढ़ना है, क्योंकि और क्या नहीं पढ़ना है, कौन से ऑथर्स आपको हाईलाइट करने हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता चुकी हूँ और वो सब इसमें मेंशन किए गए हैं, इसमें हैं और उसी अकॉर्डिंग है जिस अकॉर्डिंग मैं आपको बहुत पहले बता चुकी हूँ। मैंने क्या कहा आपसे, एक अगर एक छोटा सा एग्जांपल ले कि हम विलियम शेक्सपियर को बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं कि विलियम शेक्सपियर पर विलियम शेक्सपियर ही पढ़ लो, लेकिन इस चक्कर में हम और ऑथर्स जो है उनको इग्नोर करते हैं, उनको अच्छे से नहीं पढ़ते हैं, बल्कि उनको जानते भी नहीं हैं, उनके प्लेज, उनके नॉवेल्स, उनके वर्क की स्टोरी वगैरह कुछ पता नहीं होता, बस थोड़ा सा पढ़ लिया, ठीक है, हमें समझ में नहीं आ रहा। उनमें से टॉप ऑथर्स मैंने जो है आपको बताया था थॉमस हार्डी। और अगर मैं इनका पहला ही practice set अगर रख दूँ आपके सामने, तो पहले ही practice set में सारे क्वेश्चन थॉमस हार्डी के ही नॉवेल के हैं। अब आप देखिएगा कि पहले ही थॉमस हार्डी रख दिया गया है, पहले ही ऐसे ऑथर्स इन्होंने यहाँ पर रखे, चाहते तो tgt की तरह विलियम शेक्सपियर भर देते यहाँ पर, नहीं, थॉमस हार्डी को इन्होंने भी हाईलाइट किया है। और ये चीज़ मैं आपसे कही है कई बार कि ये जो ऑथर्स होते हैं थॉमस हार्डी जैसे ही हैं। अब यहाँ पर देखें हम, हमने ये पढ़ लिया, रटा हुआ है बचपन से, ये भी रटा हुआ है, पीवी शैली भी, लैम्पी किट्स भी, कुछ ऑथर्स हैं जो हम रट लेते हैं, हमें मुँह जबानी पता होता है कि विलियम शेक्सपियर की लाइफ क्या है, प्ले क्या है, मेन मेन सब पता होता है, लेकिन हमें इग्नोर कहाँ कर देते हैं, हमने हार्डी को इग्नोर कर दिया। और बहुत अच्छे क्वेश्चन दो चार यहाँ से बनते हैं और बेसिक क्वेश्चन है। हमने फिर किसको, नीजिम इजिकल को कर दिया, फ्रॉस्ट को, विटमैन, ये सारे ऑथर जो हैं हम इनको इग्नोर करते चले जाते हैं। और जो नंबर कटते हैं वो ज़्यादातर आपके यहीं पर कटते हैं। सब प्रिपरेशन कहाँ से तक करी सबने, चार पांच ऑथर्स पकड़ रखे हैं सभी ने कि शेक्सपियर, वर्ड्सवर्थ, ये चार पांच ऑथर्स ही इनको ही पकड़े बैठे हैं, पर और को जो है ध्यान नहीं दे रहे हैं। और जब यही एग्ज़ाम में जब इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे तो एग्ज़ाम क्या लगेगा कि बहुत भारी आया था भाई, हमारे बस का नहीं, बहुत भारी एग्ज़ाम था। जबकि वो भारी नहीं होता, वो टफ नहीं होता, वो हार्ड नहीं होता। हम क्या इसको पढ़ते नहीं हैं, इनको पढ़ते नहीं इन ऑथर्स को। जाहिर सी बात है 125 नंबर क्वेश्चन है, 17 ऑथर्स हैं, तो सब में कुछ तो डिवाइड करेंगे कि सारे शेक्सपियर के ही थोड़ी आएंगे, यहाँ से भी आएगा, सारे वर्ड्सवर्थ के थोड़ी आएंगे, इसके भी आएंगे, पीवी शैली के थोड़ी आएंगे, इनके भी आएंगे, तो सबके मिल मिल कर तो आने हैं, किसी एक ऑथर को थोड़ी पकड़ के बैठेंगे। तो वही चीज़ इनके practice set में सही है कि थॉमस हार्डी, ये जो, जो हार्ड ऑथर समझे जाते हैं, जिन्हें कोई पढ़ना पसंद नहीं करता, उन्होंने सबसे पहले उन्हीं को रख दिया कि अब पढ़ो।
और पढ़ना पड़ेगा। तो जब हम इसको पढ़ाना शुरू करेंगे, मैं आपको पढ़ाना शुरू करूँगी तो मैं यहाँ से आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी बताना शुरू करूँगी कि क्या इनके इम्पोर्टेंस जो क्वेश्चन है कि हाँ ये वाला तो याद करना है, क्योंकि इन्होंने बहुत ही डिटेल में क्वेश्चन दिए हैं सारे। तो इम्पोर्टेंट भी हम इसमें सेलेक्ट करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। एक चीज़ और इसमें कि डाउट भी यहाँ पर आएंगे ज़रूर। अभी तो मैंने कोई नहीं देखा, पर मैं श्योर हूँ कि डाउट आएंगे, क्योंकि tgt में बहुत डाउट्स थे और पढ़ाने वाले उनको पढ़ा भी रहे हैं, लगातार पढ़ाने, वो डाउट क्लियर नहीं कर रहा कोई भी। लेकिन चलो ठीक है, और मैं श्योर हूँ कि हाँ डाउट्स भी आएंगे ज़रूर इसमें, तो देखते हैं उन डाउट्स को क्लियर करेंगे। बाकी सब कुछ इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है, ऐसे ऐसे नाम आएंगे pgt वालों के लिए जो कभी सुने भी नहीं होंगे आप लोगों ने, सही बताऊँ तो, क्योंकि जब पढ़ते ही नहीं ऑथर्स को अदर को। दूसरी चीज़ है, English हिस्ट्री भी दे रखी है, लिटरेरी टर्म्स भी दे रखा है इन्होंने। जितना भी English का टोटल निचोड़ है ना, टोटल जो होता है निचोड़, वो सब इसमें है, कोई भी चीज़ छुटी हुई नहीं है। हर चीज़ हाईलाइटेड है, हर चीज़ के बारे में जो इन्होंने डिपिक्ट किया है बहुत अच्छे से। 65 practice set है, तो जाहिर सी बात है कि कुछ भी इसमें से बचा हुआ नहीं है। तो काफ़ी अच्छा आपके लिए रहेगा इसको पढ़ना। बाकी जब इसको हम स्टडी करेंगे देखते हैं, मेरा तो थोड़ा व्यूज़ पर आकर काम अटक जाता है, थोड़ा ये हो जाता है क्या करूँ कैसे करूँ। अदरवाइज़ अगर इसको पढ़ने हम बैठ जाएंगे तो हमारी जो तैयारी कहीं ना कहीं 99.9% कंप्लीट मैं मानती हूँ। 1% का मैं छोटा सा डाउट फिर भी रखती हूँ, क्योंकि मैं कोई पावर वो कहते हैं ना भगवान नहीं हूँ मैं, इसलिए फिर भी रखती हूँ। अदरवाइज़ कंप्लीट है, बहुत अच्छा ये रहेगा पढ़ना आपके लिए। बाकी आपके कमेंट्स, आपके व्यूज डिसाइड करेंगे कि हमें इसे कितना आगे को फॉलो करना है, कितना इसको आगे लेके जाना है। फिर भी इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिएगा इसको पहले ध्यान से। Thanks a lot.